हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो आइए हम लोग अपने ह्यूमन हेल्थ एंड disease के नेक्स्ट टॉपिक Immunity पर आते हैं। Immunity के बारे में हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए अब हम लोग Immunity के बारे में जानेंगे। Immunity के बारे में सबसे पहले हम लोग जानेंगे Immunity क्या होती है, फिर हम लोग जानेंगे कि Immunity कितने तरह की होती है, फिर हम लोग जानेंगे Immunity के लिए कौन सी बॉडी सेल्स रिस्पॉन्सिबल हैं, और ये भी जानेंगे कि किस लिए इस Immunity की ज़रूरत पड़ रही है और किस तरह से हम अपनी Immunity को अच्छा रख सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Immunity पर आते हैं। आप जानते होंगे कि प्रतिदिन every day in my life मतलब करोड़ों bacteria, virus, fungi, other foreign agent से हमारा सामना होता है, लेकिन उनमें से कुछ ही ऐसे हैं जो हमें disease दे पाते हैं, कुछ ही ऐसे होते हैं जो हमारे बॉडी में disease काज कर पाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारी बॉडी खुद को डिफेंड कर सकती है, काफ़ी केसेस में खुद को डिफेंड कर सकती है। इसका मतलब ये है कि हमारी बॉडी की वह प्रॉपर्टी जिससे वो फॉरेन एजेंट के खिलाफ अपने आप को मजबूत कर रही लड़ने के लिए, वही क्या है, Immunity है। मतलब उसको डिस्ट्रॉय कर रही, खुद ही हमारी बॉडी डिस्ट्रॉय कर रही, वही चीज Immunity है। ठीक, अभी मैं एनसीईआरटी पढ़ूंगा, आपको उसकी करेक्ट डेफिनेशन हर चीज आपको डिस्कस करूंगा, जो बोल रहा हूं यही लिखा है उसमें, ठीक, ज्यादा कुछ उसमें लिखा नहीं है। तो हम लोग Immunity के बारे में जान लिया कि हमारी बॉडी की वह प्रॉपर्टी जिससे वो खुद को डिफेंड करती है, खुद डिफेंड करने के काबिल है वो, ठीक। तो यही चीजें Immunity में आती हैं। Immunity का मतलब होता है क्या? इम्यून सिस्टम मतलब प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक। तो Immunity वही प्रतिरक्षा वाली बात है। तो हमारी बॉडी जो खुद को डिफेंड कर रही है वही है मेरी Immunity. तो Immunity कितने तरह की होती है? Immunity दो तरह की होती है, आपको मैं बता दूं कौन कौन सी, इन्नेट Immunity, एक्वायर्ड Immunity, ठीक। अब आते हैं, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे इन्नेट Immunity की। इन्नेट Immunity जो है वो कोई स्पेसिफिक नहीं होती, नॉन स्पेसिफिक टाइप है, और ये टाइम ऑफ बर्थ पे ही मौजूद होती है, ठीक, टाइम ऑफ बर्थ पे मौजूद होगी। और उसके बाद जानेंगे इनमें कित-, इस, इसके कितने टाइप हैं, इनमें मतलब कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो ये जो है आपका चार प्रकार के हो सकते हैं, फोर टाइप्स हैं इसके, ठीक। सबसे पहले कौन सा है? फिजिकल, फिर आता है फिजियोलॉजिकल, ठीक, फिर आता है सेलुलर, उसके बाद आता है साइटोकाइन, ठीक। सबसे पहले physical barrier, physiological barrier, cellular barrier, ठीक है, उसके बाद आता है साइटोकाइन बैरियर। चार दिए गए हैं आपके यहाँ। अब फिजियोलॉजिकल का क्या मतलब है? फिजियोलॉजिकल का मत, पैसा नहीं, सॉरी, सबसे पहले फिजिकल का क्या मतलब। फिजिकल का जब जैसे फिजिकल बैरियर कोई बोले, आपके, आपको मैं बता रहा हूं, यही चीज आप ध्यान रखेंगे तभी आप याद रख पाएंगे, नहीं आप रटेंगे भूलेंगे। तो फिजिकल का मतलब यही है कोई भी एक्सटर्नल या इंटरनल बॉडी पार्ट में जो चीज फॉरेन एजेंट को नष्ट कर रही, वही चीज आपका फिजिकल के अंदर। अब एक्सटर्नली क्या होता है, एक्सटर्नली हमारी स्किन होती है, यही ठीक है, जो है हमारी आउटर स्किन है, ये भी डिफेंड करती है बहुत सारे वायरस, बैक्टीरिया और सब जो ये सब है उनको नष्ट करती है। और इंटरनली क्या होता है, म्यूकस की लेयर होती है हमारे बहुत सारे आर्गन में, जैसे कि स्टमक में और उसके बाद रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट्स में होती है और यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट में होती है, इन सब चीज़ों में होती है। तो म्यूकस की लेयर, तो ये अंदर से भी कर रहा है कोई, बाहर से भी कोई, जो, जो चीज़ मतलब एक्सटर्नल हो, जैसे इंटरनल आर्गन का अंदर से भी तो कुछ चीज़ बाहर से होगा, उसको जो वही व्यक्ति मान लीजिए आप अंदर से देख रहे हैं तो वो भी तो बाहरी लेयर है, उसी तरीके से बाहर से बाहरी लेयर स्किन है और अंदर से बाहरी लेयर क्या आ रही है आपकी, म्यूकस वाली लेयर आ रही है। मतलब यही है कि वो भी जो है डिफेंड कर रही है। तो ये आपका किसमें आएगा, फिजिकल में। फिजिकल का शब्द मतलब बाहर, अंदर के अंदर से भी बाहर और बाहर से भी बाहर। तो इस तरीके से आप फिजिकल को याद, और फिजियोलॉजिकल जब कोई बोले तो आप सिक्रीशन को याद रखिए, सिक्रीट हो रहा है मतलब। तो आपने फिजिकल बैरियर्स को जान लिया। अब हम लोग आते हैं फिजियोलॉजिकल। फिजिकल में क्या जाना आपने, कि आउटर लेयर किसी भी आर्गन की क्या अंदर से या बाहर से, ठीक है, तो वो आपका फिजिकल के अंदर आएगा। जैसे कि मैंने आप, आपको बता ही दिया कि बाहर से स्किन, अंदर से म्यूकस वाली लेयर, म्यूकस कोटिंग की। तो आइए अब हम लोग आते हैं फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल का मतलब सिक्रीशन से आप जोड़िए। अब सिक्रीशन किस आर्गन में क्या सिक्रीट हो रहा है जिससे जो है फॉरेन एजेंट के खिलाफ जो है वो अपना, अपने आप को मजबूत कर रही है। जैसे कि माउथ में, माउथ में क्या होता है, सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा सिक्रीट होगा, ठीक है। और उसके बाद स्टमक में एसिड और भी ऐसी चीजें सिक्रीट हैं, जैसे टीयर्स, हमारी आईज में टीयर्स हैं, आंखों में आंसू जिसे आप कहते हैं। तो ये सारी चीजें किस में आएंगी, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स में। उसके बाद हम लोग आएंगे अब सेलुलर बैरियर में। सेलुलर बैरियर में कौन है, WBC, special type of neutro, वो न्यूट्रोफिल्स होती हैं, आप जानते होंगे पीएमएनएल न्यूट्रोफिल्स, ठीक है। तो ये क्या होती हैं, ये सेलुलर बैरियर्स में, ये डब्ल्यूबीसी का एक टाइप है, ठीक। और उसके बाद आते हैं हम लोग साइटोकाइन बैरियर्स, सेलुलर बैरियर, उसके बाद साइटोकाइन। साइटोकाइन बैरियर्स क्या है, जो वायरस इन्फेक्टेड सेल होती हैं उनसे क्या होता है, सिक्रीशन होता है। इंटरफेरांस नामक एक प्रोटीन है, वो सिक्रीट होगा और उससे क्या होगा कि जो नॉन इन्फेक्टेड जो सेल है आपकी, वायरस जो जिस मतलब जिसको वायरस ने इन्फेक्ट नहीं किया है उसकी वो हेल्प करती हैं या उसको बचाती हैं, उसको मतलब उसको कुछ ना हो इसके लिए उसको डिफेंड करती हैं, इसके लिए इंटरफेरेंस सिक्रीट हो। ये आपका किसमें आएगा, साइटोकाइन। तो आपने सबसे पहले क्या पढ़ा, Physical barrier, physical barrier में क्या, एक्सटर्नल पार्ट, आउटर या इनर, किसी भी साइड से, जिसमें मैंने क्या बताया आपको, म्यूकस लेयर और इस बाहर से स्किन को, ठीक है। और उसके बाद आप आते हैं फिजिकल पे, फिजिकल पर फिजियोलॉजिकल पे, फिजियोलॉजिकल पे क्या है, सिक्रीशन, सिक्रीशन में क्या, स्टमक में एसिड, माँ, और उसके बाद सलाइवरी ग्लैंड जो है सलाइवा ये, और उसके बाद टीयर्स आपका ये आ गया फिजियोलॉजिकल में। उसके बाद आते हैं सेलर में, सेलर में W B C, P M N L, neutrophils. उसके बाद आते हैं साइटोकाइन बैरियर, साइटोकाइन बैरियर्स में इंटरफेरांस जो कि वायरस इन्फेक्टेड सेल में से सिक्रीट होता है, जो नॉन इन्फेक्टेड सेल है उनको बचाने के लिए या उनको पहले से सूचना देने के लिए कि हम मतलब हमारी बॉडी में इस तरह का कुछ हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। मैं अभी आपको जब पढ़ाऊँगा एनसीईआरटी ना, हर चीज़ डिस्कस करूँगा, ये तो आप ऊपर से सुने रहेंगे, आपके दिमाग में चीज़ें क्लिक रहेंगी, एनसीईआरटी पढ़ने में आपको आसानी होगी। उसके बाद अब हम लोग पहले हम सोच रहे हैं कि इन्नेट Immunity हम लोग पढ़ लें, उसके बाद ही आगे का डिस्कस करें, ठीक है। तो आइए इन्नेट Immunity और मतलब Immunity से हम लोग पढ़ेंगे, तो इन्नेट Immunity तक खत्म कर लें। तो Immunity 10 सेकेंड का आपको मैं समय दे रहा हूँ, आप अपनी एनसीईआरटी निकाल लीजिए। तो आइए, every day we are expose to large number of infectious agent, however only a few of these exposures result in disease. मतलब प्रतिदिन हम लोग एक लार्ज नंबर ऑफ जो क्या होता है इन्फेक्शियस एजेंट से हमारा पाला पड़ता है, लेकिन क्या होता है कि हमारी बॉडी जो है उनमें से कुछ को जो है खत्म ही कर, ज़्यादातर को खत्म ही कर देती है, ठीक, और कुछ ही जो है रिजल्ट किसमें disease में जो है कन्वर्ट हो पाते हैं। This is due to the fact that the body is able to defend itself from most of these foreign. मैंने आपको यही बताया था कि the body is able to defend itself from most of these foreign agents. This overall ability of host to fight disease causing organism conferred by immune system is called immunity. आप यहाँ से टिक कर लीजिए। Overall ability of the host to fight the disease causing organisms conferred by the immune system is called immunity. यहाँ तक आप टिक कर लीजिए। ये जो है Immunity की आप डिफिनीशन याद रखिए, ठीक। उसके बाद Immunity के टाइप दिया गया है। Immunity is of two types, दो तरह की Immunity होती है। कौन कौन सी? Innate immunity and acquired immunity, ठीक, दो तरह की होती हैं। इन्नेट Immunity में सबसे पहले हम लोग जो कि हम लोग डिस्कस कर लिए अभी, उसको हम लोग पढ़ लेते हैं। Innate immunity non specific type of defence, मतलब इन्नेट Immunity क्या है? Non specific type of defence है, ठीक है। और that is present at the time of birth. मैंने आपको बताया कि ये टाइम ऑफ बर्थ पे जो है मौजूद होगी। भाई म्यूकस की लेयर कोई बनाता नहीं है, कोई कंपनी बनाती नहीं है, समझ रहे हैं नहीं? हाँ, नहीं तो सोचो माइक्रोटेक वाले बना रहे हैं, किसी दवा कंपनी का नाम ले लो भैया, मैनकाइंड वाले बनाते हैं क्या?
तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आइए, तो innate immunity non specific type of defence, present time of birth, this is accomplished by providing different type of barrier to the entry of the foreign agent into our body. जो कुछ बताया सब वही चल रहा है। Innate immunity consist of four types of barrier. These are physical barrier. सबसे पहले फिजिकल में आएंगे, skin on our body is the main barrier which prevent entry of the micro organisms. Mucus coating of the epithelium lining the respiratory, gastrointestinal and urogenital tracts also help in trapping microbes entering our body. सब चीज़ें आपको मैंने बताया कि फिजिकल बैरियर में क्या क्या चीज़ें, आप एग्जांपल को याद रखें, जैसे कि म्यूकस कोटिंग बताया गया, epithelium lining of the respiratory, gastrointestinal, urogenital tract also help trapping microbes entering our body. ये चारों आप एग्जांपल याद रखिए, ठीक। उसके बाद आते हैं physiological barrier. Acid in stomach मैंने आपको बताया, सलाइवा इन माउथ ये भी बताया, टीयर्स फ्रॉम आईज ये भी बताया, ऑल प्रिवेंट माइक्रोबियल ग्रोथ, ठीक है। ये सारे भी जो क्या करते हैं, माइक्रोबियल ग्रोथ को रोकते हैं। उसके बाद आते हैं सेलुलर बैरियर। मैंने आपको बताया कि डब्ल्यूबीसी का टाइप है क्या, polymorpho nuclear, nuclear leucocyte, PMNL neutrophils मैंने बताया था ना, उसी का ये फुल फॉर्म है, polymorpho nuclear leucocytes and monocytes and natural killer type of lympho. Natural killer किसे कहते हैं, लिम्फोसाइट को ही तो कहते हैं, हाँ, तो वो भी दिया गया इन the blood, blood में होता है सब। और macrophages in tissues can phagocytose and destroy microbes. जो माइक्रोफेजेज होती हैं वो भी क्या करती हैं, टिश्यूज में जो है माइक्रोबियल ग्रोथ को जो है क्या करती हैं, उन्हें भी डिस्ट्रॉय करती हैं, उनका भक्षण करती हैं, फाइगोसाइटोज मतलब, ठीक। उसके बाद cytokine barriers, virus infected cells secrete protein. Virus infected cell क्या करे, सिक्रीट करती है, क्या प्रोटीन सिक्रीट करती है, और क्या कॉल्ड इंटरफेरांस, मतलब जो प्रोटीन सिक्रीट करती है वायरस इन्फेक्टेड सेल उसको इंटरफेरांस कहते हैं, which protects non infected cell from further viral infection, जो कि प्रोटेक्ट करती है किसको, नॉन इन्फेक्टेड सेल को। जो सेल इफेक्टेड नहीं है, इन्फेक्टेड नहीं है, उसे जो है वो सेव करेगी, ठीक। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी, यहाँ तक आपको डिस्कस भी कर दिया। अब आइए हम लोग आते हैं किस पर, एक्वायर्ड Immunity। अब आप तो जानते हैं कि एक्वायर का मतलब क्या है। एक्वायर मतलब कहीं से आप लिए हैं उसको, बाहरी तरफ से लिए, मतलब टाइम ऑफ बर्थ पे वो मौजूद नहीं थी, ठीक है। ये स्पेसिफिक होती है, ठीक है, ये पैथोजन स्पेसिफिक होती है और इसमें मेमोरी बनती है। मेमोरी किसके पास बनेगी, जो हमारी Immunity के लिए रिस्पॉन्सिबल सेल्स हैं उनमें बनेगी, ठीक, हमारी बॉडी में बनेगी। अब किस तरह से, जैसे कि कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी फॉरेन एजेंट जो हमारे बॉडी पर अटैक कर रहा है, पहली बार अटैक किया, हमारी बॉडी ने उसको मार गिराया, ठीक, मार गिराया, उसके बाद उसके दिमाग में एक मेमोरी बन जाती है। जैसे क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति आपको नुकसान पहुंचाया एक बार, तो यदि आप कॉन्शियस हैं, यदि आप समझदार हैं, तो आपके दिमाग में ये पिक्चर बन जाएगी, एक मेमोरी बन जाएगी, इससे मुझे सावधान रहना है। उसी तरीके से जब कोई इस तरह का फॉरेन एजेंट या कोई भी इन्फेक्शियस एजेंट जब बॉडी पे अटैक करेगा पहली बार, तो बॉडी जब उसे मार गिराएगा तो उसमें एक मेमोरी बनेगी, ठीक। और जो फर्स्ट एनकाउंटर होगा, first encounter primary immune response उसे बोलते हैं हम लोग, ठीक है, वो थोड़ा कम लो इंटेंसिटी वाला होगा, मतलब उतनी परिपक्वता नहीं होगी। जैसे कोई आपको एक बार धोखा दिया है तो आप धोखे के लिए उतना परिपक्व, उतने तैयार नहीं होंगे, मतलब धोखे से बचने के लिए, धोखे के लिए नहीं सॉरी, मतलब जैसे कोई आपको एक बार धोखा दे दिया, ठीक, अब दे बाद मतलब जैसे एक बार धोखा दिया हो, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद दूसरी बार कोई और आया धोखा देने, थोड़ा आप कम हो सकता है समझदार हो, लेकिन इसी तरीके से जब आपको कई लोगों ने इस तरह के आपका उपयोग किया हो और आपको नुकसान पहुंचाया, आपको धोखा दिया हो, तो क्या होगा। और कुछ मत समझिए, पढ़ाई से रिलेट करिए, ज़्यादा पिक्चर दिमाग बनाने की आवश्यकता नहीं, ठीक। तो धोखे का मतलब यहाँ पे समझिए, तो जब कई बार धोखा देगा तो आप उसमें परिपक्व हो जाएंगे, आपको फिर कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, आप इतने सतर्क हो जाएंगे। उसी तरह से हमारे बॉडी जब कई इनकाउंटर कर देती है, सबसीक्वेंट एनकाउंटर, तो परिपक्व हो जाएगी। उसे क्या कहते हैं, एनामनेस्टिक रिस्पांस कहते हैं या सेकेंडरी इम्यून रिस्पांस कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हमारी बॉडी परिपक्व हो जाए, पहली बार वाले क्या है, प्राइमरी इम्यूनिटी, जिसकी क्या होगी, लो इंटेंसिटी होगी। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्राइमरी और इम्यून, प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पांस के लिए दो सेल रिस्पॉन्सिबल होती हैं। कौन कौन सी, वैसे तो एक ही है, मतलब लिम्फोसाइट्स, उसके दो टाइप्स हैं, B lymphocytes and T lymphocyte. B lymphocyte मतलब अब ये जानना जरूरी था ना कि प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पांस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, कौन ऐसा कर रहा है, सबसीक्वेंट इनकाउंटर कर रहा है, फर्स्ट एनकाउंटर कर रहा है, पहली बार मार रहा है फिर उसके बाद भी मार रहा है, तो ये चीज़ें आपको जानना होगा। तो अब जब हम लोग आएंगे अब किसमें, इसके लिए कौन से सेल रिस्पॉन्सिबल हैं, लिम्फोसाइट्स, उसके दो types, B lymphocytes and T lymphocytes. B lymphocytes से सिक्रीशन होता है एक प्रोटीन का, जिसे एंटीबॉडी कहते हैं, आर्मी ऑफ प्रोटीन सिक्रीट होगी, और ये टी लिम्फोसाइट क्या करेगा, उसका उसके सिक्रीशन में हेल्प करेगा, ठीक है। सिक्रीशन मेनली किससे हो रहा है, बी लिम्फोसाइट से हो रहा है, और टी लिम्फोसाइट्स उसका हेल्प कर रहा है। और एंटीबॉडी जो होगी आपकी, antibody molecule has four peptide chain, इसमें चार पेप्टाइड चेन्स होती हैं, ठीक है। दो लॉन्गर होंगी, दो स्मॉलर होंगी। स्मॉलर वाले को क्या कहेंगे हम लोग, लाइट चेन्स, और लॉन्गर वाले को क्या कहेंगे, हैवी चेन्स, ठीक है। तो और इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, H two L two, H के नीचे टू, एल के नीचे टू।
ठीक है। Different type of antibodies are produced in our body, I G A, I G M, I G E, I G G, ठीक है। और ये सारी Immunity का जो काम हो रहा है आपके ब्लड में ही हो रहा है, क्योंकि आप जानते होंगे कि डब्ल्यू बी सी और लिम्फोसाइट ये सारी जितने भी सेल हैं, जितने भी सेल ऐसा कांड करती हैं, ये सब ब्लड में ही होता है। तो आप जान ही रहे हैं जब ब्लड में हो रहा है मतलब इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ह्यूमरल, ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स कहते हैं, ठीक है। तो आइए अब हम लोग सोच रहे हैं कि इसको पढ़ ही लेते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं, तो कुछ समझने वाला तो पढ़ लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, क्या मतलब है फालतू में बात करने का, ठीक। तो आइए, acquired immunity on the other hand is pathogen specific होती है। It is characterized by memory, memory के द्वारा characterize. This means when our body encounters a pathogen for the first time, it produces a response called primary response which is of low intensity. मैंने आपको बताया कि इसकी इंटेंसिटी लो होती है प्राइमरी इम्यून रिस्पांस वाली, ठीक। सबसीक्वेंट एनकाउंटर करती है, फिर उसके बाद with the same pathogen elicits a highly intensified secondary और एनामनेस्टिक रिस्पांस। सेकेंडरी कोई पूछ ले आपको कौन से रिस्पांस को एनामनेस्टिक रिस्पांस कहते हैं, आप सेकेंडरी लगाएँगे, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, इंटरफेरेंस कहीं पूछ ले आपसे, इंटरफेरेंस क्या है तो प्रोटीन बताइएगा और कुछ नहीं, न्यूक्लिक एसिड दे दे, कार्बोहाइड्रेट लिपिड कुछ दे दे, तो आप इंटरफेरेंस जो है, जो वायरस इन्फेक्टेड सेल होती है उनसे इंटरफेरेंस सिक्रीट होता है। अभी आपने पढ़ा साइटोकाइन बैरियर्स में लिखा भी गया है एनसीईआरटी में, तो वो प्रोटीन है और कुछ नहीं समझिएगा, नहीं तो कुछ और समझ लीजिए, कहीं और लगाइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आप टिक कर लीजिए, इंटरफेरेंस इज ए प्रोटीन, लिखा है प्रोटीन कॉल्ड इंटरफेरेंस, ठीक। तो आइए, this is ascribed to the fact that our body appears to have memory of the first encounter. The primary and secondary immune responses are carried out with the help of two special type of cell. मतलब जो हमारी प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स है उसके लिए दो सेल जो है क्या कर, क्या उसमें हेल्प करती हैं, कौन कौन है, B lymphocytes and T lymphocytes. The B lymphocytes produce an army of protein in response to pathogen into our blood to fight with them. These protein are called antibodies. ठीक है, एंटीबॉडीज भी प्रोटीन होती हैं। The T cells themselves do not secrete antibody but help B cell to produce them. मतलब टी सेल मतलब खुद कुछ नहीं सिक्रीट करती है, बी सेल भी क्या करती है, हेल्प करती है, ठीक है। Each antibody molecule has four peptide chain, two small, मैंने बताया जो स्मॉल है उसको लाइट चेन, जो टू लॉन्गर है उसको क्या कहेंगे, हैवी चेन। तो चार में पेप्टाइड चेन होंगी और इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एच टू एल टू दिया गया। आप ये सब टिक कर लीजिए, एच टू एल टू आप टिक कर लीजिए, नहीं कहीं पूछ ले एच टू एल टू दे दे, ए टू बी टू दे दे, तो आप कंफ्यूज रहें। H two L two. Different types of antibodies are produced in our body, मतलब बहुत सारे एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होती है ना, जैसे I G A, I G M, I G E, I G G are some of them. मतलब चार तरह की दी गई हैं, आई जी ए, आई जी ए, ठीक है, आई जी ए एम ई जी। आप इसको ऐसे याद रखिए, ठीक है।
गेम, ठीक। मुझे लगता है रेड वाला हो सकता है विजुअलाइज ना हो रहा हो, तो आप जो है इसको देख लीजिए ब्लैक वाले को। वैसे रेड वाला भी दिख रहा है लेकिन थोड़ा ब्लैक वाला ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। तो आप गेम से याद रखिए, ठीक है, कि एंटीबॉडीज कितने तरह की आपके यहाँ दी गई हैं, चार तरह की, I G A, I G M, I G. Game, game याद रखिए बस, गेम, सब गेम चल रहा है, लाइफ में भी गेम चल रहा है, ठीक। A cartoon of an antibodies given in the figure, figure में दिया गया है, ठीक है, cartoon. Because of these antibodies are found in the blood, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ह्यूमरल इम्यून रिस्पांस कहते हैं। This is one of two types of our acquired immune response, antibody mediated और second type is cell mediated. एक एंटीबॉडी मीडिएटेड जो आपने पढ़ लिया और एक सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पांस होता है। और सेल मीडिएटेड Immunity है तो इसे सेल मीडिएटेड Immunity भी कहते हैं, ठीक है। दो तरीके का आपने, आपको इसमें पढ़ना है एक्वायर्ड वाले में, एक एंटीबॉडी मीडिएटेड, एक cell mediated. The T lymphocytes mediate CMI very often when some human organ like heart, eye, liver, kidney fail to function satisfactorily, ठीक है। Trans-, trans-, transplantation is the only remedy to enable the patient to live a normal life. Then a search begins to find a suitable donor. Why, why is it that the organs cannot be taken from just anybody? ठीक है, मतलब इसका क्या है कि हार्ट, किडनी, लीवर किसी का जब फेल हो जाता है तो उसके लिए एक सुइटेबल डोनर की आवश्यकता पड़ती, तो उसके लिए आपको इसमें दिया गया है, वही चीज़ मैं भी आपको डिस्कस कर रहा हूँ। तो आइए, तो वैसे किसी से भी तो ले नहीं लेते नहीं है कि किसी से भी ले लिए और जो है हम लोग ट्रांसप्लांट कर दिए, तो उसके लिए एक सुइटेबल डोनर होना चाहिए ना, जो कि सिर्फ आपके लिए ही हेल्प करता हो। Graft from just any source, an animal, another primate or any human being cannot be made since the graft would be rejected sooner or later. मतलब अगर आप किसी से भी ले ले रहे हैं जो है कोई भी आर्गन किसी में ट्रांस, किसी ह्यूमन में ट्रांसप्लांट करने के लिए, वो जल्दी रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। और क्या होगा, tissue matching, blood group matching are the essential before undertaking any graft transplant and even after this the patient has to take immunosuppressant all his her life. मतलब देखिए, अब कोई भी जो है इसमें टिश्यू में मैचिंग होना चाहिए, ब्लड ग्रुप मैचिंग होना चाहिए, ठीक है। और सारी चीज़ें मैच होने के बाद भी ये रिजेक्ट ना हो इसके लिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स उस उसको पूरे जीवन भर लेना पड़ेगा। मतलब दवा आप अगर ट्रांसप्लांट करा रहे हैं कोई आर्गन, आपको दवा पूरी ज़िंदगी खाना पड़ेगी, जब तक आप जिएंगे तब तक आपको दवा खाना है, क्योंकि यदि आप उसको नहीं लेंगे ना, जैसे क्या होता है हमारी बॉडी पहचानती है कौन अपना है कौन पराया है, जैसे हम पहचानते हैं कौन अपना है कौन पराया है। जैसे कि वैसे तो ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें सबके साथ सद्भाव से रहना चाहिए, किसी को ऐसा नहीं करना चाहिए कोई अपना है तभी उसके लिए हम उसकी मदद करें, कोशिश करना चाहिए मानवता के लिए सबकी हेल्प की जाए। लेकिन फिर भी ऐसा होता है, ऐसा हमारी बॉडी भी सोचती है कि कौन बाहर वाला है, बाहर वाले को पसंद नहीं करती, बाहर वाला इसको मार भगाओ, ठीक, मार भगाओ इसको तुरंत, तो लाठी डंडा लेके सब जुट जाती हैं जितनी सेल हैं। उसी तरीके से ये भी है, लाठी डंडा के लिए आप ना जुट जाइए किसी के लिए, आप सिर्फ पढ़िए, ठीक है। तो उसी तरीके से ये भी जो है बॉडी सेल्स ना जुड़ जाए, इसके लिए क्या करना पड़ता है, इम्यूनोसप्रेसेंट लेना पड़ता है उसको पूरे जीवन। The body is able to differentiate self and non self and the cell mediated immune response is responsible for the graft rejection. तो ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप एनसीईआरटी के बगल में जो जगह छूटी उसमें लिख लीजिए कि CMI is responsible for the graft rejection, CMI is responsible for the graft rejection, ठीक है। एनसीईआरटी में लाइन लिखी भी गई है, लेकिन आप बगल में लिख लेंगे तो अच्छा लगेगा, ठीक। सीएमआई का मतलब जानते ही हैं, cell mediated immune, immune response, ठीक। इस लेक्चर में इतना ही, अगले लेक्चर में हम लोग एक्टिव एंड पैसिव Immunity की बात करेंगे। Thank you. पढ़ते रहिए आप लोग, दोबारा इसको रीडिंग मारिए, क्योंकि एक बार करने से कुछ नहीं होता। आपने एंटीबॉडी से सीख लिया, एंटीबॉडी का क्या मतलब है, कई बार जब इनकाउंटर करती है तभी वो परिपक्व होती है। उसी तरीके से पहला वाला लो इंटेंसिटी होगा, पहली बार पढ़ रहे हैं तो उसका इंटेंसिटी लो होगा, कई बार पढ़ेंगे तब इंटेंसिटी हाई होगी, आप मार धाड़ के गिरा देंगे एग्जाम के सारे क्वेश्चन को। Thank you.